नमस्कार विद्यार्तियों आज अपन पढ़ेंगे मौरियोत्तर काल मौरियोत्तर काल के बारे में आज अपन पढ़ेंगे प्रमुख मौरियोत्तर काल या मौरियोत्तर वंच इसके अंतरगत देखो, सबसे पहले कोशन बनता है कि मौर्योतर वंच के अंतरगत जैसे मैं आपको पीछे के जो वंच उनके बारे में लगबग क्रम से बताती आ रही हूं कि प्रते एक वंच के अंतरगत कोशन क्या बनता है कि उसका संस्तापक कोन था उसका अंतिम साश्य कोन था संस्तापक है अंतिम साश्य न तो इस परकार के क्यूशन मोसली बनते रहते है संस्तापक है इसके लगा अंतिम इसका संस्तापक कोन था तो यह क्यूशन सबसे पहला क स्टार्ट कर रहे हैं तो इसके अंतरगत सबसे पहले अपन देखते इनके वंशों का मोर्योतर काल के अंतरगत प्रमुख वंशों का तो सबसे पहले सुंगवंश सुंगवंश के 65 से लेकर 75 रिशय पूरु तक इसका क्या चला था साशनकाल चला था और इसके अंतरगत साशकों के बारे में कि कौन-कौन से प्रमुक साशक थे तो साशकों के अंतरगत इसके अंतरगत कौन कौन से साशकते हैं इसके अंतरगत देखो पुषे मित्रो सुंग इसके इलावा देव भूती तो याद रखना पुषे मुत्रो सुंग इसके इलावा देव भूती पुषे मित्रो सुंग और देव भूती कौन सा वंच ये सुंग वंच पुषे मित्रो स जिसने अंतिमौर्य समराथ किसकी व्रदत की क्या की थी हत्या की थी और वन्ष पिचेतर से लेके 30 इशा पूरो तक जलता है जिसके अंतरगत वाशुदेव और सुशर्मा जो इस वन्ष के अंतरगत साशक होते हैं नेक्स राता है साथ वाहन वन्ष साथ वाहन वन्ष के अंतरगत साथ वाहन वन्ष के जो है वो तीस इशा पूरु से लेके 203 इश्वी तक चलता है इसके अंतरगत साशकों के अंतरगत कौन कौन से तो इस वंश के अंतरगत साशकों के अंतरगत जैसे शीमुक है, साथकर्णी प्रथम है, हाल है, गोतमी पुत्र शाथकर्णी, वसिष्ट पुत्र पुलवामी, यग्ये श्री साथकर्णी ये इसके अंतरगत क्या हो जाते हैं साशक तो सबसे पहले मैं आपको यह कुषन बतारी हूं लगबग कि वंश इसके लाबन का शाशक तो देखने कुषन ऐसे भी आता है जिसे कि वासुदेव कौन से वंश का borrow कौन से emotion से मुख का सबस्ण कौन से वंच से हैं तो इस परकार की कुछिन साशकों के अंतरगत बनते हैं तो अभी मैंने आपको डिटेल बता है कि इनके बारे में सुंग वंच करणव वंच और साथवान वंच के बारे में नेक्स आगे पढ़ते हैं अब इनके अंतरगत देखो डिटेल से पढ़ लेते हैं थोड़ा सुंग वंश के अंतरगत सुंग वंश का संस्तापक किने माना जाता है सुंग वंश का संस्तापक किसे माना गया है तो सुंग वंश का संस्तापक पुशे मित्र सुंग सुंग वंश का संस्तापक याद रखन इसके मैंने अभी आप लोगों को ये बताइती कि इसने क्या किया मौरिये सब्सक्राथ की इनोंने क्या किती हत्या करके ये साशक भना था तो पुशे पुष्य मित्र सुंग अंतिम मोर्य सम्राट जिसका क्या नाम था अंतिम मोर्य सम्राट व्रदत व्रदत की हत्या करके यह साशक बना था इनके दर्बारी देखो पुष्य मित्र सुंग के इनके दर्बारी का नाम तो इनका दर्बारी जिसका क्या नाम था पंत जली पुस्तक का क्या नाम था माहा भाष्य जो की व्याक्रण से समद्धी तो इनकी ये पुस्तक का नाम था याद रखना इनके दर्बारी का क्या नाम तो पुष्य मित्र सुंग के दरबारी का नाम अच्छा क्योशन नहीं है most question बनता है दरबारी का नाम इसके इलावा इसने अश्व मेग यग्य करवाया था तो अश्व मेग यग्य का इन्होंने क्या करवाया था आयोजन करवाया था अश्व मेग यग्य करवाया याद रखन सुंग काल में स्तुपों के निर्मान में स्तुपों के निर्मान के अंतरगत किसका प्रयोग पाशान का प्रयोग इसके काल में होने लगा था सुंग काल के अंतरगत स्तुपों के निर्मान में पाशान का प्रयोग होने लगा था फिर उसके बाद में आता है देव हूती जो की अंतिम साशक होता है सुंग वंश का अंतिम साशक जिनका क्या नाम था देव हूती और सुंग वंश के संस्तापक का क्या नाम है तो सुंग वंश के संस्तापक जिनका क्या नाम है पुशे मित्र सुंग नेक्स्ट वंस आता है कौन सा कन्ववंश कन्ववंश के संस्तापक का नाम तो कन्ववंश का संस्तापक जिनका क्या नाम है वाशुदेव वाशुदेव को कण्ववंश का सिंस्तापक का जाता है कण्ववंश का सिंस्तापक और इस वंश का अंतिम साशक जिसका क्या नाम है सूशर्मा सू शर्मा इस वंज का अंतिम साशक तो कण्ववंज का संस्तापक कण्ववंज का संस्तापक है वासुदे और इस वंज का अंतिम साशक जिसका नाम है अंतिम साशक जिसका नाम है सू शर्मा याद रखना सू शर्मा उसके बाद में अपन पढ़ते हैं सात्वान वंश सात्वान वंश का सबसे अच्छा क्यूशन सात्वान वंश के इंतकरत मोस्ट क्यूशन पहले यहां पर यह बनता है कि राजदानी राजदानी पूछे जाती है प्रतिस्टान जो प्रतिस्टान या पैठाने महरास्ट तो शात्वान वंश की राजदानी शात साथवान वन्ष का संस्तापक कोन है इस वन्ष का संस्तापक किसे माना जाता है सीमुक को साथवान वन्ष का संस्तापक माना जाता है साथकर्णी प्रथम जो की साथकर्णी प्रथम इसके अंदर के देखो इसकी जो पत्नी है जिनका नाम क्या था पत्नी का नाम था नागनी का नागनी का ने नाना घाट अभिलेक लिखवाया था अच्छा क्यूशन बनता है यह साथ करने प्रत्थम इसकी पतनी का क्या नाम था नागनी का और इन्होंने नाना घाट अभी लेख लिखवाया था हाल पुस्तक इसकी जिसका नाम याद रखना हाल की पुस्तक पुस्तक का नाम याद रखना क्या नाम है गाथा सब्त शती जो की कौन सी भाषा में तो कौन सी भाषा में ये प्राकृत भाषा में याद रखना कौन सी भाषा में प्राकृत भाषा में दर्बारी का क्या नाम था गुडागे और इनकी पुस्तक का क्या नाम था इसकी पुस्तक का नाम था व्रत कथा तो सिधा सिधा एक्जाम में क्युश्ण आता है व्रत कथा किन की पुस्तक है या व्रत कथा किस की पुस्तक है तो व्रत कथा जो है वो किस की पुस्तक है यह है गुडागी की पुस्तक है जो कि किन का दर्बारी था तो यह हाल का दर्बारी था गोत्मी पुत्र शातकर्णी 126 से लेके 130 इश्वी तक और इसे सबसे शात्वाहन वन्स का सबसे शक्ति साली सासक कहा गया है तो साथवाहन वंश का सबसे शक्तिसाली जो साशक का आ गया है वो किनिक आ गया है गोतमी पुत्रफ साथ करनी को साथवाहन वंश का सबसे सक्तिसाली साशक इनकी माता का नाम था गोतमी बलिस्री इनकी माता का नाम था और इनोंने कौन सा अभिलेख लिखवाया इसके गोडे तीन समुंद्रों का पानी का आ जाता शक अगले साथ से काता है शक शहरात वंश के साशक नहय पान को इन्होंने पराजित किया था तो कोशन आता है कि नहय पान को किसने पराजित किया था तो सक जो जिसका नाम कौन से वंश का था ये शहरात वंश के साशक जिसका नाम क्या था तो उसका नाम था नहय पान को इन् थम्भी मुंद्रा भांड जो जोगल다면 मुंद्रा भांड इसके अंतरकते यह कांप यह ना सीग में तो याद रखना कि इसको इसने पराजित किया था तो स्कक्षरात वंश के साथ क्थjsk प्रसाफ्तिम साशक था इसके बारे में बोस्ट फेक्ट देख लेते हैं कौन कौन से तो एक यहां का देखूई यह अच्छा मदता है कुछ नता है कि ताम्वे के सिखें कौन से वंस में चल आए गए तो कौन से वन्स के द्वारा यह चलाए गहे ते। यहां की व्यवस्था कैसी थी तो सात्वान वंस की व्यवस्था कैसी थी मात्र सतात्मक व्यवस्था थी याद रखना कैसी थी मात्र सतात्मक और देखो यहां का अच्छा क्योशन बनता है ब्रामनों को भूमी दान देने की जो प्रथा का शुरुआत है इस प्रथा का प्रा राज के भासा कौन सी प्राकृत इसके अलवा लीपी कौन सी तो इसकी लीपी कौन सी माने जाती है ब्राम में लीपी याद रखना ब्रामणों को भूमिदान का क्या मिलता है उलेक मिलता है राज के भासा कौन सी रखी गई थी प्राकृत रखी गई थी और लीपी कौन सी तो लीपी का याद रिखना कोंसी ब्रामी लीपी, thank you